दोस्तों, आज का टॉपिक है कि एलपीएस को हम आरओ प्रेशर टैंक के साथ कैसे फिक्स करते हैं जब RO system total under sink लगाते हैं और आरओ में एलपीएस का क्या फंक्शन है। दोस्तों, अगर आप रिपेयरर हो, डीलर हो या मैन्युफैक्चरर हो आरओ सिस्टम के, तो अपना नंबर और चैनल जो सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। Thank you. दोस्तों, Himguard Electronics में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कशन की थी कि high pressure switch pressure tank से पहले क्यों लगाया जाता है। जो आज की हमारी डिस्कशन है कि जो हम आरओ सिस्टम प्रेशर टैंक के साथ अटैच करते हैं, तो दोस्तों हाई प्रेशर स्विच के साथ साथ हम low pressure switch in line से पहले प्री फिल्टर के बाद क्यों लगाते हैं, तो इसके लिए समझने के लिए हमें समझनी पड़ेगी total working diagram RO system और प्रेशर टैंक की। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आरओ सिस्टम में जब हम प्रेशर टैंक के साथ अटैच करते हैं तो उसमें कौन-कौन से लाइन लगे होते हैं, तो उसकी डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले प्री फिल्टर लगाते हैं जो 10 इंच का बाउल होता है और वो 5 माइक्रोन के जितने भी डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उनको ट्रैप करता है इनिशियल स्टेज पे। उसके बाद सेडिमेंट इनलाइन, फिर कार्बन इनलाइन, उसकी आउटपुट कार्बन लाइन की फ्लो की वो देते हैं हम आरओ पंप को, जो पानी को बूस्ट अप करता है। हाई प्रेशर पे मेम्ब्रेन को सप्लाई देते हैं और मेम्ब्रेन की आउटपुट से प्योर वाटर जो है हमारे प्रेशर टैंक जो आरओ का होता है वहाँ स्टोर होना शुरू हो जाता है। तो अब हम करेंगे एलपीएस की बात। तो आरओ की लॉन्ग लाइफ के लिए और लो प्रेशर स्विच का क्या रोल है उस पर बात करते हैं। दोस्तों, जब पानी का फ्लो पूरा होगा तो उसके साथ हमारा जो है प्रॉपर फ्लो बूस्टर पंप को मिलेगा, सेडिमेंट इनलाइन को मिलेगा और कार्बन इनलाइन को मिलेगा और प्रॉपर फ्लो मिलेगा मेम्ब्रेन को, और प्योर वाटर जो है अच्छे फ्लो से प्रेशर टैंक में स्टोर होगा। लेकिन अगर खाली आरओ सिस्टम काम करता रहा, जब पानी ना हो, तो उससे हमारे जो है आरओ पंप सप्लाई ये सब ख़राब हो जाएंगे। तो उसी चीज़ को बचाने के लिए हम लो प्रेशर स्विच लगाते हैं। तो कहाँ लगाते हैं उस सेशन आप कर लें। सब कुछ लोग यहाँ प्री फिल्टर की आउटपुट पे टी लगाकर यहाँ लो प्रेशर स्विच लगा देते हैं, ताकि नेक्स्ट पानी की सप्लाई जो है जब जहाँ पूरी हो, पूरे प्रेशर से जाए, तब ही हमारा जो है पंप ऑन हो और प्रॉपर सप्लाई जाए। अगर पानी का प्रेशर कम हो तो फिर यहाँ एसवी वाल्व लगा होता है, एसवी वाल्व ऑपरेट नहीं होगा और पानी की सप्लाई और साथ में पंप भी ऑपरेट नहीं होगा, यहीं रहेगी और हमारा पंप और एसवी बंद रहेंगे। इससे क्या होगा कि हमारी जो number one S M P S, S M P S की लाइफ बढ़ेगी, सेकंड एसवी की लाइफ बढ़ेगी और थर्ड पंप की लाइफ बढ़ेगी। तो इसलिए एलपीएस जो है प्रेशर टैंक के साथ लगाना ज़रूरी है।